नमस्कार, हेल्टेप सिंधी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेका राते हैं आपके लिए जाना वेह दिन पोजन्ट और आपके लिए लाबदाएक साबित होते हैं आज हम जिवन्ती के फाइदों के बारे में बात करेंगे जिवन्ती छोटी, चिकनी, मीटी, बहारी, सी होती है यह वात, पित और कफ को नस्ट करती है तथा जलन को दूर करती है और अंड कोश को शक्तिशाली बनाती है इसके अतिरिक्त, मुत्र रोग, आखों से दुन्दा दिखाई देना, दुरबलता, कफ, बुखार, गर्मियादी रोगों को दूर करती है इसे हिंदी में जिवन्ती, माराटी में डोंडी, गुजराती में डाइडोरी और इसे अलग-लग देशों में अलग-लग नामों से भी जाना जाता है तो दोस्तों, आज हम जिवन्ती के फाइदों के बारे में ही बात करेंगे यह बुखार में काफी लाबदायक होती है यदि बुखार की विवस्ता में जलन हो तो जिवन्ती की जर्गा काड़ा बनाकर उसके अंदर घी मिलाकर रोगी को पिलाएं इससे काफी लाब होता है इससे बुखार खतम हो जाता है और बुखार में होने वाली जिलन भी खतम हो जाती है यह रक्तोंदी रोग में भी काफी लाबदायक होता है रक्तोंदी रोग में इसका सबजी बना कर इसके अंदर घी मिला कर खाने के अंदर बहुत फाइदा होता है यह दस्त में भी काफी लागदायक होता है इसके लिए जिवन्ती की सबजी को देसी घी में भून कर धहीं और अनार के साथ खाने से दस्ताना बंदो जाते हैं अगर हातों पैरों में कई छोट लग गया हो तो ऐसे में जिवन्ती की पत्यों को पीष कर इसका लेप खाव पर लगाएं इससे खाव जल्दी भर जाते हैं और साथी उसमें परिशानी भी नहीं होती है। जिवन्ति के पत्ते को डाल कर रखे और इसे उबाल ले अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दे और जब यह हलका गरम हो जाये तो इसले पने पैरों को डाल कर रखे इससे आपके शरीर की सारी थकान दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये थे जीवनती से होने वाले खुछ फायदे आग की वीडियो में बस इतना ही लॉटिंग एक नए वीडियो के साथ मेरे चैनल को लाइक सस्क्राइब शेयर करना ना भूले और मेरे इस वीडियो को लाइक आवश्य करें